हेलो मेंबर्स, अब देखो यहाँ पे कल मार्केट में आरबीआई की पॉलिसी आने वाली है और स्ट्रेटजी क्या रखनी चाहिए। देखो आज का वीडियो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर कोई निफ्टी में ट्रेड करता है तो उनके लिए मैं स्ट्रेटजी बताऊंगा, और अगर कोई यहाँ पे पूछ रहा है कि सर शॉर्ट टर्म में मिड कैप्स कहाँ जा सकते हैं, स्मॉल कैप कहाँ जा सकते हैं, वो मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत बहुत काम का है, ठीक है। आज अगर आप देखोगे यहाँ पे निफ्टी ने नया हाई मारा था, गैप अप ओपन होने के बाद वन वे फॉल किया और उसके बाद क्या शार्प रिकवरी आई, ठीक है। एंड अगर आप बात करें जाए तो यहाँ पे मिड कैप्स के अंदर भी यहाँ पे आपको नीचे आप देखो गैप अप ओपन हुआ था, फिर नीचे गया, फिर वापस नीचे के लेवल से रिकवरी आई, क्लियर। आप देखोगे डबल टॉप बनता हुआ दिखाई दिया है, तो हो सकता है कि डबल टॉप क्रिएट करने के बाद मार्केट फॉल करे और ऐसा भी हो सकता है, तो थोड़ा सा कॉशियस रहना है कल के दिनों के अंदर, क्लियर। एंड देखो आज भी हमारे जो स्टॉक में पुट ऑप्शन दिया था यहाँ पे, ठीक है, मार्केट के अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पे सी कहाँ पे गया, कहाँ पे गया, कहाँ पे गया, इंडसइंड बैंक, इंडसइंड बैंक मुझे दिया था यहाँ पे पुट ऑप्शन के अंदर और काफी अच्छा प्रॉफिट होता हुआ दिखाई दिया। सी मुथूट फाइनेंस का कॉल ऑप्शन दिया था एंड इंडसइंड बैंक का पुट ऑप्शन दिया था, ठीक है। तो मैंने इंडसइंड बैंक का पुट ऑप्शन लिया, मैंने प्रॉफिट बुक किया, उसके बाद डीएलएफ का पुट ऑप्शन दिया और उसमें प्रॉफिट बुक किया। देखो एक बात सम, मैं समझाना चाहूंगा, ध्यान से सुनेगा। देखो यहाँ पे कब दिया था, ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट को। अगर मैं डीएलएफ ओपन करता हूँ ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट कहाँ पे है, सी अप्रोक्सीमेटली यहां पे है, ठीक है, यहां पे सी ये वाला कैंडल दिखाई देते हैं, मैं थोड़ा सा हाईलाइट करना चाहूंगा यहां पे, ओके। तो मान लो जब देते हैं तब ऐसा नहीं कि भाई एंट्री कर ही लो, ठीक है। सॉफ्टवेयर को क्या लगता है कि भाई वो ब्रेकडाउन है, मार्केट में वॉल्यूम ज्यादा है, स्टॉक ब्रेकडाउन क्रिएट करा है, option chain data clear cut negative है, लेकिन आपको वेट करना है ब्रेकडाउन का। क्या आपको वेट करना है ब्रेकडाउन का। तो जैसे ही आपको डे लो ब्रेक होता हुआ दिखाई देता है तब यहाँ पे एंट्री पॉसिबल होती है, ठीक है। तो आप देखोगे यहाँ पे डे लो ब्रेक हुआ यहां से, ठीक है, और यहाँ पे एंट्री हो गई, उसके बाद देखो कहां तक जाता हुआ दिखाई दिया, क्लियर। कब बताया था यहाँ पे ग्यारह पैंतालीस को, माफ कीजिएगा ग्यारह पैंतालीस, तो एक बार प्रॉपर देख लेते हैं सी यहां पे, ठीक है, अप्रोक्सीमेटली यहां पे, ठीक है। तो डे लो ब्रेक होता हुआ दिखाई दिया और उसके बाद देखो कहां तक जाता हुआ दिखाई दिया, 883 तक स्टॉक जाता हुआ दिखाई दिया। आई बात समझ में? तो पॉइंट क्या हो जाता है, आपको देखना पड़ता है ब्रेकडाउन कहां पे है। सेम चीज आपको इंडसइंड बैंक में देखना पड़ेगा। देखो इंडसइंड बैंक भी ब्रेकडाउन के लिए दिया था, स्टॉक ने यहाँ पे लेवल एग्जैक्टली टच हुआ, उसके बाद रिकवर पूरा का पूरा कर गया, ठीक है। अगर मैं बात करने जाऊं यहाँ पे इंडसइंड बैंक की, तो कब दिया था इंडसइंड बैंक को, माफ कीजिएगा मुथूट और इंडसइंड बैंक को दस बज के पैंतीस मिनट पे दिया था। अगर बात करें जाए दस बज के पैंतीस मिनट पे यहाँ पे अप्रोक्सीमेटली, ठीक है, तो यहाँ पे दिया था, यहां तक नीचे गया तो उस बाद प्रॉफिट बुक कर लिया, क्लियर। तो देखो हमेशा ये स्कैल्पिंग के लिए करोगे तो ज्यादा बेनिफिटेड है, कोई लेके जाने की झंझट नहीं, ठीक है, नेक्स्ट डे को कैरी करने की झंझट नहीं, हजार दो हजार मिल जाए एक लॉट के अंदर बहुत है, ठीक है, डेली का मिल जाता है बहुत है, ठीक है। तो ऐसे ट्रेड करना सीखना होगा आप लोगों को। ओके, अब मुद्दा आता है कि सर यहाँ पे कल आरबीआई की पॉलिसी है, कल क्या हो सकता है वो बताओ। देखो शॉर्ट एंड सिंपल में आरबीआई की कल पॉलिसी है, रेट चेंज नहीं होने वाले, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि भाई आरबीआई कोई लोन इंटरेस्ट रेट बोलते हैं ना, रेपो रेट, वो घटाएगा नहीं ना बढ़ाएगा, कुछ भी नहीं करेगा। लेकिन मुद्दा क्या आता है, मुद्दा आता है कि यहाँ पे फ्यूचर कमेंट्री क्या देगा, ठीक है, फ्यूचर कमेंट्री। अब उसमें कमेंट्री में जीडीपी का डेटा की बात की जा रही है। अगर मान लो जीडीपी का डेटा हल्का सा नेगेटिव बोला तो भी मार्केट गिरेगा, अगर इन्फ्लेशन का डेटा कुछ नेगेटिव बोला तो वो भी मार्केट गिरेगा, ठीक है। तो ये जो दो पॉइंट है जीडीपी और इन्फ्लेशन के बारे में, वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मान लो यहाँ पे रेपो रेट आज चेंज नहीं होते तो कब करेंगे, वो भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। माना जा रहा है कि यहाँ पे करंट साल के अंदर सिर्फ दो बार रेपो रेट चेंज हो सकता है, तो दो बार यहाँ पे रेट डिक्रीज हो सकता है, ऐसा अनुमान किया जा रहा है, ठीक है। तो अगर मान लो अनुमान में कोई चेंजेस होता है कि भाई बोलेंगे एक ही बार रेट चेंज करेंगे तो गिर सकता है मार्केट, ठीक है। तो ये कुछ सिनारियोस है जो आपको रडार पे रखने चाहिए, मार्केट जिस वजह से गिर सकता है। एक और चीज है कि यहाँ पे लिक्विडिटी मेजर में यहाँ पे कोई गवर्नमेंट, माफ कीजिएगा, आरबीआई कुछ कर रही है कि भाई लिक्विडिटी को टाइट करने की कोशिश कर रही है, बैंक्स को लिक्विडिटी नहीं दी जाएगी वगैरह वगैरह। तो ये सभी चीजें आरबीआई की पॉलिसी में आएगी कल, ठीक है। कब सर पूछे सर कितने बजे होगी, सुबह के 10 बजे के आसपास हो जाएगी, ठीक है। अब पॉइंट नंबर वन कि सर निफ्टी में ट्रेड कैसे करें पॉलिसी के दौरान, ये मुझे बताओ, ठीक है। तो देखो ध्यान से सुनिएगा, ये मेरी one of the best strategy है। जनरली जब भी पॉलिसी होती है मैं स्ट्रेटेजी यूज करता हूँ और मुझे प्रॉफिट मिलता है, ठीक है। और हाँ, ये प्रॉफिट आप ऐसा नहीं बोलूंगा हंड्रेड परसेंट श्योर होता है, लेकिन नाइन्टी परसेंट शायद मैं बोल सकता हूँ ऐसा, ठीक है। आप ऐसा हो तो सिंगल लॉट में देख सकते हैं या पेपर ट्रेड कर सकते हैं या आप अपनी भी स्ट्रेटेजी बना सकते हैं, ठीक है। अब मुद्दा क्या आता है तो ध्यान से सुनेगा, कल आरबीआई की पॉलिसी है तो उसमें आपको ध्यान में क्या रखना है कि 10 बजे पॉलिसी स्टार्ट होती है तो आपको तो पहले निफ्टी में कोई भी ट्रेड नहीं करना है, ठीक है। आपको करना है अपनी तरह से कर सकते हैं, लेकिन जो मैं आपको स्ट्रेटेजी बता रहा हूँ उस, उसके हिसाब से आपको नहीं करना है, ठीक है। क्यों नहीं करना है? क्योंकि आपको लगेगा भाई निफ्टी ब्रेकआउट करा है, मान लो यहाँ पे प्रीवियस डे की क्लोजिंग आपको यहाँ पे है, प्रीवियस डे का हाई ये लेवल पे है, मान लो निफ्टी ऊपर चला गया, आपको लगता है कि भाई ये हाई ब्रेक कर गया, अब यहाँ पे एंट्री करेंगे, वो क्या करेगा, इंस्टेंटली रिवर्स हो जाएगा। क्यों? क्योंकि मार्केट में पॉलिसी चल रही होगी, लाइव चल रही होगी 10 बजे आसपास, और शायद एक डेढ़ दो घंटे चलती है कभी कभी, 12 बजे, साढ़े बारह बजे, 1 बजे, ठीक है। तो मार्केट वॉलेटाइल रह सकता है, तो ब्रेक ब्रेकआउट होगा, उसके बाद वापस गिर जाएगा, आपको लगेगा भाई ये ब्रेकडाउन हो रहा है, वापस ये ऊपर आ जाएगा, तो ऐसे वॉलेटाइल होगा, ठीक है। फिर आपको ध्यान में क्या रखना है कि पॉलिसी आने के बाद, खत्म होने के बाद, मान लो पॉलिसी खत्म हुई 12 बजे, ठीक है, मैं एक एग्जांपल लेता हूं कि 12 बजे पॉलिसी, आरबीआई की पॉलिसी खत्म हो गई, ठीक है। मार्केट चल रहा है मान लो बाईस पांच सौ के आसपास चल रहा है, यहाँ पे चल रहा है मार्केट, थोड़ा सा यहाँ पे टाइम पास करता है 15-20 मिनट पॉलिसी खत्म होने के बाद, यानी कि बारह बज के बीस मिनट तक यहाँ पे टाइम पास करता है, ठीक है, 20 मिनट टाइम पास करता है। उसके बाद आपको देखना है कि मूव कौन सी डायरेक्शन में आ रहा है, क्या मूव अपसाइड डायरेक्शन में आ रहा है या मूव डाउन साइड डायरेक्शन में आ रहा है, ठीक है, मैं कब की बात करूँ, पॉलिसी खत्म होने के बाद बड़ा मुँह चेक करो। बड़ा मुँह यानी कि कम से कम पाँच मिनट की कैंडल के अंदर, कितनी, पाँच मिनट की कैंडल के अंदर निफ्टी का thirty points, thirty five points का मूव होना चाहिए मिनिमम। ठीक है, जो भी डायरेक्शन में मूव होता है वहाँ पे आपका ट्रेड सेटअप होना चाहिए। ठीक है, मान लो यहाँ पे बाईस पाँच सौ होता है, मान लो निफ्टी बाईस पाँच सौ पे ट्रेड करा है, बाईस, बारह बज के बीस मिनट पे निफ्टी ने BREAKOUT किया और चला गया बाईस पाँच सौ चालीस पे। ठीक है, पाँच मिनट के अंदर इंस्टेंटली बड़ी कैंडल बना दी तीस चालीस पॉइंट की। क्लियर, तो यहाँ पे एंट्री बनती है, तीस पॉइंट का सपोर्ट रखना है और वापस तीस चालीस पॉइंट के आपके टारगेट रखने हैं वन रेशियो वन, क्योंकि वो अगर BREAKOUT कर रहा है तो वो एक डायरेक्शन में जाएगा। BREAKOUT कर रहा है, इसका मीनिंग क्या हुआ कि भाई बड़े प्लेयर्स रेडी है कि भाई मार्केट ऊपर जाएगा। आई बात समझ में? पॉलिसी के बाद बड़े प्लेयर, बड़े प्लेयर्स डायरेक्शन को चेक करते हैं कि भाई कौन सी डायरेक्शन में जाएगा, मेरे को मार्केट को नीचे ले जाना है या ऊपर। तो बड़े प्लेयर्स डिसाइड कर लेंगे, मान लो ऊपर जाने के लिए रेडी हो जाएगा तो वो लोग खरीदेंगे, फ्रेश फ्रेश खरीदेंगे तो आपको चार्ट्स पे दिखेगा और जैसे दिखेगा आप लोग एंट्री करेंगे और एंट्री करने पे चालीस पॉइंट का आपका टारगेट होना चाहिए। ठीक है, जैसे ही हो जाता है प्रॉफिट बुक करके निकल जाओ। फिर मान लो यहाँ पे BREAKOUT हुआ, अब वो लोग के समय पकड़ के बैठो, नहीं, क्यों नहीं? क्योंकि वापस कभी-कभी रिवर्स भी हो जाता है, ऐसा हम लोगों ने लास्ट पॉलिसी में देखा था। ठीक है, बारह बज के बीस मिनट पे मार्केट ऊपर गया था, उसके बाद सडन फॉल आया। ठीक है, और सडन फॉल बहुत बड़ा फॉल था, उसके बाद बाद में वापस मार्केट रिकवर हुआ था एंड ऑफ the day. आई बात क्लियर? तो ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, इंस्टेंटली प्रॉफिट बुक करने के लिए ऐसा सोचना है मार्केट का ट्रेंड के लिए। ठीक है, अगर निफ्टी में कोई ट्रेड करते हैं तो। अगर नहीं समझ में आ रहा है वीडियो रिवाइंड करो, I am sure आप थोड़ा बहुत तो समझ जाएँगे। क्लियर? अभी पॉइंट नंबर टू के सर मिड कैप में क्या हो सकता है? ठीक है, मिड कैप में कल का यहाँ पे क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, आ, हम लोग मिड कैप होल्ड करें या बीच दे? देखो शॉर्ट एंड सिंपल में मार्केट की पॉलिसी तो पॉजिटिव आने की उम्मीद है, नेगेटिव कमेंट्री कोई आने की उम्मीद अभी के लिए नहीं बनती। इवन आप सोचो मेंबर्स, अगर मार्केट में आरबीआई नेगेटिव बोलेंगे तो बजट में, माफ कीजिएगा, जो अभी इलेक्शन है उसमें क्या इंपैक्ट पड़ेगा? ठीक है ना, इलेक्शन है ना, तो मार्केट में भारत का अर्थतंत्र यानी कि भारत यहाँ पे ग्रो हो रहा है कि नहीं, उसमें नेगेटिव अभी के लिए तो नहीं बोल सकते। तो पॉइंट ये ध्यान में रखना है कि जनरली चांसेस है पॉजिटिव और पॉजिटिव का BREAKOUT का चांसेस है। तो आप ये समझो कि मान लो यहाँ पे पॉजिटिव बोला, ठीक है, तो मार्केट अगर यहाँ से डायरेक्शन लिया पॉजिटिव साइड पे, तो आपको देखना है कि मिड कैप्स और स्मॉल कैप की क्लोजिंग कहाँ पे रहती है। अगर मान लो क्लोजिंग पॉजिटिव साइड पे रहती है, आप, आप ये समझो ढाई बजे के आसपास, दो से ढाई बजे, ठीक है, अगर ये ढाई बजे, दो से ढाई बजे मार्केट पॉजिटिव रहता है, even small and mid caps positive रहते हैं, तो आपको ये ध्यान में रखना है कि आप अगर कोई स्टॉक में फंसे हैं और वो स्टॉक में मोमेंटम आ रही तो आप एवरेज करने का सोच सकते हैं। ठीक है, इवन आपको ये फोकस करने कि आरबीआई की पॉलिसी के बाद सबसे पहले कौन भागेगा, तो के पीएसयू बैंक्स भाग सकते हैं। कौन से? पीएसयू बैंक्स। इसमें पीएनबी का स्टॉक देखना, केनरा बैंक देखना, आईओबीज जैसे स्टॉक देखना, आपको वो बैंकिंग स्टॉक्स आपको देखने हैं।
हाँ, ये बात समझ में। उसके अलावा आपको यहाँ पे जितने दूसरे पीएसयू स्टॉक्स है डिफेंस सेक्टर, वो भी आप रडार पे रख सकते हैं, चाहे बीईएल हो, कोचिन शिपयार्ड हो या माजगन डॉक हो, वो भी आप लोग रडार पे रख सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपको डिफेंस स्टॉक रडार पे रखने हैं, पीएसयू स्टॉक्स रडार पे रखने हैं, और मार्केट पॉजिटिव हो जाए तो आप अपने स्टॉक्स में अगर एवरेज करने की सोच रहे तो जो स्टॉक भाग रहे हैं उसमें थोड़ा बहुत कर सकते हैं, लेकिन क्वालिटी थोड़ा ध्यान में रखिएगा, क्वालिटी वाला होना चाहिए। ओके, आई बात समझ में। एंड मान लो सर मार्केट गिरा तो फिर क्या करें, तो शॉर्ट टर्म के लिए जितने भी पोजीशंस हो उसमें काटने का सोचना, भले छोटा मोटा एक परसेंट का लॉस हो उसमें सोचिएगा, क्योंकि सेम स्टॉक में आपको नीचे के लेवल से भी आप एंट्री कर सकते हैं, ठीक है। अब देखो ये डबल टॉप है, मान लो कुछ भगवान ना करे कुछ हो गया, ठीक है, अगर मार्केट यहाँ से डेढ़, अ, दो परसेंट मिड कैप क्रैश हो गया, अब नेगेटिव नहीं सोचना है, देखो ऐसा नहीं करना है, मार्केट में पॉजिटिव नेगेटिव दोनों सोचना पड़ेगा, ठीक है। क्यों, मार्केट वन वे जा रहा है, यहाँ से एक रिट्रेसमेंट हुआ ना तो भी पागल हो जाओगे आप लोग, और रिट्रेसमेंट होगा तो बहुत बड़ा रिट्रेसमेंट होगा, ठीक है। एक डेढ़ परसेंट फॉल करेगा तो आपका स्टॉक तो चार चार पांच पांच परसेंट फॉल कर जाएंगे, तो उससे बेटर छोटे मोटे स्टॉप लॉस में निकलना सीखो, नीचे के लेवल पे आए एवरेज करने का सोच लेना या फ्रेश बाई, ठीक है। तो ये स्ट्रेटजी आप लोगों को ध्यान में रखनी जरूर है, क्लियर। तो शॉर्ट एंड सिंपल में मार्केट ट्रेंड तो पॉजिटिव लग रहा है, मार्केट वापस ऊपर जाना चाहिए, लेकिन थोड़ा सा केयरफुल रहना है based on the RBI policy. And हाँ, इलेक्शंस के बाद एक प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, क्योंकि मार्केट लाइफ टाइम ऊपर कंटिन्यू वन वे तो नहीं जा सकता, ये आप भी जानते हैं मैं भी जानता हूँ, तो थोड़ा सा केयरफुल आपको जरूर रहना है। होप आज का वीडियो पसंद आएगा, समझ में होगा, कोई डाउट रहता है कमेंट कीजिएगा। आपकी राय में कौन सा स्टॉक देखनी चाहिए मेंबर्स पॉलिसी के बाद, वो भी मेंशन कीजिएगा ताकि दूसरे इन्वेस्टर्स वो भी रडार पे रखें, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।